अब मैं आपको कहता ना, हमारी खेती बाकियों से फ़र्क है। मैं आपको दिखाता हूँ। एक तो इन बेड्स पे हम कभी चलते नहीं, ताकि ये बेड कंप्रेस ना हो। सॉइल क्या है? सॉलिड नहीं है, एक सॉलिड स्ट्रक्चर है जिसके अंदर एयर पॉकेट्स हैं, उन एयर पॉकेट्स में मॉइस्चर रहता है। तो अगर आप इस स्ट्रक्चर पे पैर रख दोगे तो ये कंप्रेस हो गया, एयर निकल गई, मॉइस्चर के रहने की जगह नहीं है, तो ये तो बिल्कुल रेत बन गई ना। तो चीज़ें सॉइल में उगती हैं, डर्ट में नहीं। अब चलना इसलिए नहीं है हमारे को इस पे क्योंकि जो नॉर्मल खेती है ना, उसमें तो वो जब गुड़ाई करते हैं तो क्या होता है, सॉइल दोबारा से भुरभुरी हो जाती है। और हम गुड़ाई इसलिए नहीं करते क्योंकि हम नहीं चाहते कि जो सॉइल फूड वेब है, यानी कि इसके अंदर जो अर्थवर्म्स हैं, बैक्टीरिया है, फंगस है, वो सब डिस्टर्ब हो जाए। इट्स लाइक कि भाई आपने किसी पूरी सिटी पे बुलडोजर चला दिया, तो इसलिए हम चलाते नहीं हैं। और हम सॉइल फूड वेब इसलिए नहीं चाहते कि डिस्टर्ब हो क्योंकि वही तो है जो चीज़ों को डिके करके मिट्टी में न्यूट्रिएंट रिलीज करता है। अब आम जो फार्मर है वो गुड़ाई करता है, उसमें शुरू में तो कोई दिक्कत नहीं आती। अब मैं थोड़ा आपको ना गुड़ाई की हिस्ट्री बताता हूँ। देखो, पहले तो हर जगह जंगल ही था, जंगल काट दिए। अब वहाँ पे तो सॉइल में न्यूट्रिएंट्स इकट्ठे हो रखे थे, तो वहाँ पे हम गुड़ाई कर रहे हैं। गुड़ाई किस लिए करी कि भाई ज़मीन थोड़ी पोली हो जाए और जो जंगली पौधे वौधे हैं वो उखड़ जाए। अब जब हमने वहाँ पौधा लगाया तो पोली जमीन, जड़ों को कोई काम करना नहीं, वो फटाफट फैलती हैं, न्यूट्रिएंट्स खूब बढ़िया से लेती हैं और बड़ा बड़ा हमें सब कुछ फल मिलता है। ये कुछ साल तक तो खूब बढ़िया चलता है क्योंकि सॉइल में पहले से न्यूट्रिएंट्स जमा थे। फिर हम उसमें सॉइल फूड वेब हमने कर दिया डिस्टर्ब, तो न्यूट्रिएंट्स अब अच्छी स्पीड पे ऐड तो हो नहीं रहे, हम ले फटाफट रहे हैं, तो जमीन हो जाती है बंजर। फिर हमने कहा कोई नहीं, हमने गाय बैल रखे हुए हैं। अब मैं दस हज़ार साल पुरानी बात कर रहा हूँ, गाय बैल रखे हुए हैं, चल भाई उनका गोबर डाल दिया, तो गोबर से वो न्यूट्रिशन ऐड हो जाता है, गुड़ाई का साइकिल है तो चला हुआ है, हम न्यूट्रिशन ऐड भी कर रहे हैं, निकाल भी रहे हैं। फिर भाई हो गया शहरीकरण। तो दिक्कत क्या हुई कि अब जहाँ पे पहले 90% लोग 100% लोगों का खाना उगाते थे, अब 10% लोग जो हैं वो 100% का खाना उगा रहे हैं। तो अब इतनी बड़ी बड़ी ज़मीनें जिसने जमींदार ने वो कहाँ पे गोबर बिखेरेगा। तब फिर सारा यूरिया वगैरह आया। हम चाहते हैं कि हमारा सॉइल फूड वेब डिस्टर्ब ही ना हो, ताकि हमें मिनिमल गोबर और मिनिमल चीज़ें डालनी पड़े। और डालनी इसलिए पड़ती हैं क्योंकि देखो, हम जब यहाँ से निकाल के खा रहे हैं तो जो हमारी पूप है वो तो सॉइल में नहीं जा रही ना, तो क्लोज लूप नहीं है, तो न्यूट्रिएंट्स निकल तो रहे हैं पर इतने जा नहीं रहे, इसलिए हम गोबर अभी भी डालते हैं जो हमारी रेस्क्यूड गाय है।